नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हमारी प्रतिबद्धता है कि कक्षा भौतिकी के लिए हम लोगों ने एग्जाम सीरीज चला के रखी है। इसी तरीके से आपको हमारे चैनल में अभीप्सा के मिशन 2023 के तहत गणित, भौतिकी, रसायन और जीव विज्ञान सभी प्रकार के विषयों के लिए कंप्लीट रिवीजन मिल रहा है। आज हम बात करने वाले हैं विद्युत आवेश एवं क्षेत्र। यहाँ P Y Q one की सीरीज चल रही है। हम यहाँ छत्तीसगढ़, जिस तरीके से आपने देखा कि गॉस प्रमेय में हम लोगों ने आ, मार्क्स के डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में बात कर ली थी। एक हम लोगों ने एक वीडियो देखा था जिसमें हम सारे के सारे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इस प्रश्न के लिए जो 2019 में पूछा गया था। आज हम इसी सीरीज में जो है अगला वाला जो वीडियो देखेंगे, यहाँ पर देखिए 2022 में पूछा गया एक प्रश्न है, हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। प्रश्न क्या है, चलिए ध्यान से देखते हैं। हमको जो है इसका उत्तर, इसका सॉल्यूशन निकालना तो बहुत अच्छे से आता है। गाउस के प्रमेय का उपयोग करना है, पांच मार्क का प्रश्न है और यहाँ पर जो है गाउस प्रमेय तो पूछता ही पूछता है। आवेश के अनंत समतल चादर, अनंत समतल चादर के समीप विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मतलब <clears throat> व्यंजक निकालिए। क्या करेंगे, चलिए बिल्कुल तैयार हो जाते हैं। सबसे पहले हम एक चादर लेते हैं। इस चादर में जो है हम लोगों ने बहुत सारा आवेश दे दिया है। जो आवेश दिया हुआ है उसका मान है Q, इसलिए जो है यहाँ पर कुल मिला के आवेश अनंत चादर में पूरी तरीके से एक समान बटा हुआ हमें दिखाई दे रहा है। इसके कारण जो है अब हम क्या करेंगे कि अनंत चादर के लिए अनंत गाउसीय पृष्ठ तो नहीं निकाला जा सकता, लेकिन हम सबसे पहले आवेश घनत्व की बात करते हैं। आवेश घनत्व क्योंकि पृष्ठ में है इसलिए क्षेत्रफल घनत्व यहाँ Q बटा A हो जाएगा और इसी को हम लिख सकते हैं dQ बटा dA। इससे हमको मिलेगा <coughs> dQ का मान सिग्मा dA। अब अगली बात है कि इसके लिए गाउसीय पृष्ठ की परिकल्पना करना है। हम लोगों ने एक बेलन इस प्रकार से लिया कि ये बेलन जो है इस गाउसीय पृष्ठ को बीच में से ऐसे काटता है। इस बेलन के अब जो है हम बात करेंगे विद्युत क्षेत्र की बल रेखाएं किस तरीके से नजर आती हैं। तो हमेशा किसी चालक सतह से या किसी भी आवेश से हमेशा उसके लंबवत, सतह के लंबवत विद्युत बल रेखाएं निकलती हैं। तो हमको बल रेखाएं इस तरीके से नजर आ रही हैं। अगली बात क्या है, विद्युत बल रेखाओं के बाद में इस बेलन के पास में अपने कुछ क्षेत्रफल हैं, जैसे कि ये वाला क्षेत्रफल है, इसका नाम हम रख देंगे ds1 और क्षेत्र सदिश जो है वो लंबवत हमको क्षेत्रफल के दिखाई दे रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पर हमको दिखाई देता है ds2 और ये हमारा क्षेत्रफल सदिश हो गया। इसी प्रकार से ये जो वक्र सतह है इसका भी जो है क्षेत्रफल डी एस थ्री हो जाएगा और यहाँ पर जो है इसका जो क्षेत्रफल सदिश है वो लंबवत दिखाई दे रहा है उस क्षेत्रफल के साथ ही साथ विद्युत क्षेत्र बल रेखाओं के। अब आगे हम क्या बात करेंगे, गाउस का प्रमेय। <coughs> पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि गाउस के प्रमेय के लिए हम लिखते हैं फाई फाई हम लिख लेते हैं, चलिए यहाँ हम लिखते हैं गाउस का प्रमेय। गाउस का प्रमेय सबसे पहले हम बात करेंगे विद्युत फ्लक्स क्या होता है, ये होता है ई डॉट डी एस। फिर हम बात करेंगे कि कुल विद्युत फ्लक्स क्या होता है, कुल विद्युत फ्लक्स होता है close integral of E dot D S, और यहाँ से हम बात करेंगे क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट. ये जो है गाउस का प्रमेय है और इसको हम लोगों ने गणितीय भाषा में लिख दिया है। इसके बाद में हम यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर हमारे पास में तीन प्रकार के क्षेत्रफल हैं, इसलिए हम जो है तीन प्रकार के क्षेत्रफलों की गणना कर लेंगे। पहले पहले हम देखेंगे कि हमारे पास में कौन-कौन से क्षेत्रफल हैं। देखिए सबसे पहला जो क्षेत्रफल है वो है डी एस वन, जो कि हमको कहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है डी एस वन, और वो है डी एस टू। तो डी एस वन में विद्युत क्षेत्र की मतलब बल रेखाएं तो हमको इस दिशा में दिखाई दे रही हैं, ये हम हमें विद्युत बल रेखाएं दिखाई दे रही हैं, और ये जो है डी एस वन का सदिश है, क्षेत्रफल सदिश है। ये दोनों कितना कोण बना रहे हैं, थीटा बराबर शून्य डिग्री बना रहे हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा E one D S D S one cos theta one, और इसका मान कितना हो जाएगा, देखिए कॉस थीटा में यहाँ पर जो है हमको क्या मिलता है, ये हमको मिलता है <coughs> कॉस थीटा में जो है शून्य डिग्री और कॉस शून्य का मान होता है एक, इसलिए ये हो जाएगा ई डी एस। इसी प्रकार से जो हमारा डी एस टू है उसके लिए भी हमको जो है E two D S two cos theta two, और यहाँ पर जो है हमको क्या दिखाई दे रहा है, देखिए डी एस टू और विद्युत बल रेखाओं की जो है बीच में कोण शून्य डिग्री है, इसलिए हमको यहाँ पर भी ई डी एस मिलने वाला है। लेकिन जब हम E three D S three की बात करेंगे तो यहाँ पर कॉस थीटा में थीटा थ्री का मान यहाँ पर देखेंगे आप ध्यान से, तो यहाँ पर जो है नब्बे अंश का जो है हमको कोण नजर आ रहा है। ऐसी स्थिति में विद्युत क्षेत्र और क्षेत्रफल सदिश दोनों के बीच में नब्बे अंश हो तो ये नब्बे अंश हो जाता है और कॉस नब्बे का मान शून्य हो जाता है, मतलब यहाँ शून्य मिला। कुल मिला के हमको ई डॉट डी एस का क्लोज इंटीग्रल मिला, ये वाला ई ई डी एस और ये वाला ई डी एस मतलब टू ई डी एस, और इसका मान गाउस प्रमेय के कारण कितना है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट. अब हम क्षेत्रफल की बात करेंगे, किसी भी वृत्ताकार क्षेत्रफल का मतलब वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर का वर्ग। ये यहाँ डालने से हमको मिलेगा ई गुणा टू पाई आर का वर्ग, ये दो गुणा आगे आ गया और ये हो जाएगा क्यू बटा एप्सिलॉन नॉट. यहाँ से जो है जब हम जानकारी लाएँगे तो हमको मिलता है ई बराबर एक बटा दो पाई आर का वर्ग एप्सिलॉन नॉट और यहाँ हो जाएगा क्यू। इसको ढंग से अगर हम लिखते हैं तो ये हो जाएगा <coughs> ये हो जाएगा one by two pi epsilon naught Q by epsilon. अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ समझना है कि ये जो Q हमको नज़र आ रहा है, हम इसका नाम रख देते हैं Q डैश, Q डैश, हर एक जगह Q डैश। इसका कारण क्या है, क्योंकि ये अनंत शीट है, इसलिए यहाँ पर लगने वाले कुल आवेश की मात्रा हमें नहीं पता है। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर ये जो Q डैश हम लोगों ने उपयोग किया हुआ है उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। अनंत शीट में कुल मिला के दिए गए आवेश का मान Q और कुल क्षेत्रफल A है, इसलिए जो है हमको यहाँ पर घनत्व जो है क्षेत्र मतलब आवेश घनत्व मिलता है Q बटा A, ठीक है। अब यदि हम लोगों ने एक बेलनाकार सतह ले ली है तो इस बेलनाकार के सतह के अंदर आने वाला आवेश उतना ही होगा जो इस क्षेत्रफल के अंदर आ सके, इसलिए उस आवेश का मान हो जाएगा सिग्मा गुणा डी ए, और ये डी ए जो है क्षेत्रफल किसका है, <coughs> ये डी ए क्षेत्रफल है इस वृत्ताकार सतह का। इसलिए हम लोगों ने अभी अभी क्या निकाला, ई बराबर वन बाई फोर पाई नहीं one by one by two pi epsilon naught, और यहाँ पर था क्यू डैश बटा क्यू डैश बटा आर का वर्ग, क्यू डैश बटा आर का वर्ग, हाँ तो क्यू डैश बटा आर का वर्ग। अब हम जो है ये क्यू डैश की बात करेंगे तो ये क्यू डैश का मान हो जाएगा, ये क्यू डैश का मान हो जाएगा, देखिए क्यू डैश बराबर सिग्मा डी ए, और यहाँ पे डी ए का मान होगा क्षेत्रफल कितना है, पाई आर का वर्ग। इस प्रकार से हम यहाँ पर मिलेगा हमको ई बराबर one by two pi epsilon naught, और ये हो जाएगा क्यू डैश की बजाय हम लिखेंगे सिग्मा पाई आर का वर्ग पाई आर का वर्ग <coughs> डिवाइडेड बाई आर का वर्ग। जो जो चीज़ें हमसे कटती हैं हम पहले उसको कटा देंगे। तो यहाँ हमको मिल रहा है आर का वर्ग और आर का वर्ग कट गया, और यहाँ से पाई कट गया, यहाँ से पाई कट गया, तो हमको विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मिलती है सिग्मा बटा टू सिग्मा बटा टू और एप्सिलॉन नॉट, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। फिर हमको, क्योंकि ये पांच अंक का प्रश्न है, इसलिए हमको बताना पड़ेगा कि ये जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वह अनंत शीट से लंबवत दूरी पर निर्भर नहीं करती है, ये केवल आवेश घनत्व पर निर्भर करती है। फिर से हमको कितने मिल गए, पांच अंक। ठीक है, तो आप अभी तक हमारे चैनल से जुड़े हुए नहीं हैं, अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आपको इसे तुरंत सब्सक्राइब करना चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।